यस, क्लास इलेवेंथ। ठीक है, हम सेल ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ रहे थे, तो कल हमने माइटोकॉन्ड्रिया है, प्लास्टिड है, क्लोरोप्लास्ट के बारे में स्टडी कर ली थी। आज हम देख रहे हैं, देखो राइबोसोम्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं वैसे, फिर भी हमारे एक वापस टॉपिक है राइबोसोम्स। ठीक है, राइबोसोम्स होता है जो not surrounded by membrane, not surrounded by membrane से सराउंडेड नहीं होते हैं। ये कैसी होती है बट राइबोसोम्स ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर होती है। राइबोसोम्स कैसी होती है? Granular structure, granule like structure है तो ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर होती है, याद रखना है। इसको फर्स्ट बार ऑब्जर्व किसने किया था? तो फर्स्ट ऑब्जर्व याद रखना किसने किया था? बाई जॉर्ज पेलेडे ने। किसने? जॉर्ज पेलेडे ने। कब? 1953 को। अब ये जो राइबोसोम्स होता है वो किससे मिलकर बना होता है बेटा? याद रखना ये कंपोज्ड होता है, राइबोसोम किससे मिलकर बना होता है? आरएनए प्लस प्रोटीन से। किससे? आरएनए प्लस प्रोटीन से मिलकर बना होता है। अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स तो उसका कितना कौन सा होता है? प्रोकैरियोटिक राइबोसोम वो कौन सा होता है बेटा? सेवेंटी एस। कौन सा होता है? जबकि हम बात करेंगे यूकैरियोटिक राइबोसोम, ये कौन सा होता है बेटा? एट्टी एस राइबोसोम्स होता है। एस का एक यूनिट है, उसको बोलते हैं बेटा सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। इसको क्या बोलते हैं? इसको सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। ये यूनिट है सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट इसको बोला जाता है। तो राइबोसोम्स बिल्कुल सरल है, मेम्ब्रेन के द्वारा सराउंडेड नहीं होते हैं, ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर होती है। फर्स्ट बार इसको ऑब्जर्व किसने किया था बेटा? पेलेडे ने किया था 1953 को। यह राइबोसोम्स होता है जो किससे मिलकर बना होता है? आरएनए प्लस प्रोटीन से मिलकर बना होता है। प्रोकैरियोटिक में राइबोसोम्स कौन सा होता है? सेवेंटी एस वाला। यूकैरियोटिक में राइबोसोम्स कौन सा होता है? एटी एस वाला। तो एस क्या है? इसके अंदर एक यूनिट होती है, उसको बोलते हैं सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट, इसको बोला जाता है। राइबोसोम्स के बारे में हो गई। इसके बाद ऑर्गेनल्स देखते हैं हम, साइट जो सेल्स के प्रेजेंट, सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं उसको बोलते हैं बेटा साइटोस्केलेटन।
नाम से पता है साइटोस्केलेटन तो साइटोप्लाज्म में पाया जाने वाला स्ट्रक्चर, साइटोस्केलेटन लाइक स्ट्रक्चर, तो उसको क्या बोलते हैं बेटा? साइटोस्केलेटन। ये कैसी होती है? देखो फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर होगी, वो प्रोटीन से मिलने बनी होगी, तो हम क्या कहेंगे इसको? फिलामेंटस प्रोटीनेशियस स्ट्रक्चर। ठीक है, इसका फंक्शन क्या होगा? मैकेनिकल सेल्स को क्या सपोर्ट करना बेटा? मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना। एक तो मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, मोटिलिटी में हेल्प करेगा, ठीक है, और क्या करेगा? मेंटेनेंस करेगा shape of the cell, shape of, shape of the cell. तो सेल्स का जो शेप है उसको मेंटेन करने का काम भी ये साइटोस्केलेटल फिलामेंट करेगा, सेल्स के मोटिलिटी में भी हेल्प करेगा, और ये सेल्स को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ये क्या जो फिलामेंट से प्रोटीन के बने हुए फिलामेंट्स होते हैं जो साइटोस्केलेटन में होते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं बेटा? साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं उसको क्या बोलते हैं? साइटोस्केलेटन। तो ये याद रखना है कि फिलामेंटस कैसे होते हैं? प्रोटीनियस स्ट्रक्चर होते हैं। ये हो गई, इसमें इतना ही है। आगे हम बात करते हैं सीलिया एंड फ्लेजिला की स्ट्रक्चर की, इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करेंगे अब हम, सीलिया एंड फ्लेजिला। देखो अगर मैं सील, जैसे आपको ये तो पता है, जैसे ये मेम्ब्रेन है, इसकी मेम्ब्रेन की आउटग्रोथ क्या होती है? सीलिया एंड फ्लेजिला होती है। अब मैं जैसे ये सीलिया है, ठीक है, यहाँ पर ये फ्लेजिला है, अब मैं इसको यहाँ से काट दूँ, अगर इनको मैं काट दूँ, और ये काट दिया मैंने, और फिर इसकी स्ट्रक्चर को मैं ऑब्जर्व करूँ, यहाँ से इसको काट के ये बना लिया। अब मैं इसकी स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करूँ तो ये मुझे स्ट्रक्चर कैसी दिखाई देगी, इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, तो वो हम देख रहे हैं अब सीलिया और फ्लेजिला के बारे में। देखो नेक्स्ट है हमारा cilia and flagella, cilia and flagella. अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो ये कैसा दिखाई देगा। देखो इसकी स्ट्रक्चर बनाता हूं मैं। नाइन प्लस टू, ऐसे तो नो रिंग्स, जो डबल रिंग्स होगी, ठीक है, याद रखना डबल कितनी रिंग है, नो, वन टू थ्री फोर, यहाँ से देख लो one one two three four five six seven eight nine, ठीक है, नाइन तो डबलेट रिंग है ये, बीच में दो सिंगलेट रिंग होगी, ऐसे दो, दो सिंगलेट रिंग्स बीच में हो गई, ठीक है, और इसके चारों तरफ इसको कवर करके रख-, रखेगा। तो इसकी इस तरह की स्ट्रक्चर बनेगी। अब देखो इसके मैं नाम लिख देता हूँ एक बार, याद रखना। यहाँ से रेडियल स्पोक निकले हुए होते हैं, क्या निकले हुए होते हैं, रेडियल स्पोक्स। इसको थोड़ा और लंबा कर लेते हैं हम, ये लगभग इससे अटैच होते हैं। ठीक, तो देखो इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट होगा एक बार मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पर इसको लिखते हैं हम टेक्टिन, ठीक है, यहाँ से इसका एक कनेक्शन होगा, इस कनेक्शन को बोलते हैं बेटा नेक्सिन। क्या बोलते हैं, नेक्सिन। ये जो स्पॉक निकले हुए होते हैं इसको बोलते हैं बेटा रेडियल स्पॉक। क्या बोलते हैं, रेडियल स्पॉक, ठीक।
ये डबलेट हो गया, जैसे ये ए बी ए बी, हम इसको कह देते हैं ए बी, फिर ऐसे ही ए बी, ये रिंग हो गई, डबलेट रिंग हो गई। ये दोनों जो है रिंग्स, ये क्या कहलाएगी, दोनों रिंग्स आपस में डबलेट, क्या कहलाएगी, डबलेट। इसके अलावा इसके अंदर ये जो सीट है इसको क्या बोलते हैं बेटा, सेंट्रल सीट। क्या बोलते हैं इसको, बोला जाता है सेंट्रल सीट। और ये जो बाहर वाली मेम्ब्रेन इसको बोला जाता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या बोला जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। रेडियल स्पोक हो गया, सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल, हाँ इनको क्या बोलेंगे, सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल। ये सेंटर में प्रेजेंट है इसलिए सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल हो जाएगा, डबलेट हो गया, ठीक है, इंटर डबलेट ब्रिज हो जाएगा हमारे, ये हो गया सेंट्रल सीट। चलो ये सारे इसके स्ट्रक्चर के बारे में हो गया है। देखो बिल्कुल सिंपल, अब सीलिया और फ्लैजिला की मैंने अभी बात की कि ये जैसे ये है, ये सेल मेम्ब्रेन के आउटग्रोथ से बनता है। किससे बनता है, सीलिया और फ्लैजिला सेल मेम्ब्रेन के आउटग्रोथ से बनता है। अगर हम इसकी स्ट्रक्चर देखेंगे तो कोई इसको यहाँ से काटेंगे, काटेंगे तो हमें ये इस तरीके से दिखाई देगा। किस तरीके से दिखाई देगा, तो हमने यहाँ से इसकी पतली सी स्लाइड काट ली है, ठीक है। और अब इस स्लाइड को हम इसको माइक्रोस्कोप के अंदर अगर हम इस देखेंगे तो ये स्लाइड हमें किस तरीके दिखाई देगी बेटा, इस तरीके की ये दिखाई देगी। अब इसके बारे में हम देख लेते हैं कि ये है क्या, कौन-कौन सी चीज़ें हैं इसके अंदर, ठीक है। देखो सीलिया एंड फ्लैजिला क्या हो गया बेटा, हेयर लाइक स्ट्रक्चर हो गए। पहले ध्यान रखना कैसे हो गए बेटा, हेयर लाइक स्ट्रक्चर। अच्छा सर ये लाइन तो हमें पता है कि हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, दूसरी लाइन भी ये पता है आपको किससे निकलते हैं, ये किसकी आउटग्रोथ है, outgrowth of cell membrane. Cell membrane की आउटग्रोथ है सर, ये भी हमें पता है कि सेल मेम्ब्रेन की आउटग्रोथ से ये सीलिया एंड फ्लैजिला बनते हैं। अब देखो जो कोर होता है, अंदर वाला पार्ट है, जैसे ये सीलिया एंड फ्लैजिला है, ठीक है, ये, ये तो ये वाला पार्ट क्या कहलाएगा, कोर। क्या कहलाएगा, कोर, ठीक है। तो इसके सीलिया एंड फ्लैजिला के जो core of cilia and flagella होते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एक्सोनीमा। क्या बोलते हैं बेटा, एक्सोनीमा। अब उस एक्सोनीमा में बहुत सारे माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। ये क्या है, देखो जैसे ये पार्ट है, ये इसकी आउटग्रोथ से बना हमारे ये सीलिया। अब ये वाला जो पार्ट है इसको क्या बोलते हैं, कोर, ये कोर कहलाता है। कोर वाला जो पार्ट है इसको क्या बोलते हैं बेटा, एक्सोनीमा। क्या बोलते हैं, ठीक है, एक्सोनीमा इसको बोला जाता है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं? इसके अंदर माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। ऐसे क्या प्रेजेंट होते हैं बेटा? माइक्रोट्यूब्यूल्स। ये देखो दिख रहे हैं ना हमें, ये सब क्या है? माइक्रोट्यूब्यूल्स है। तो इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं? माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। Parallel of the long axis, उसके एक्सिस में, पूरे एक्सिस में क्या ये प्रेजेंट होते हैं? ऐसे माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। पूरे उसके लॉन्ग एक्सिस के दौरान उसके अंदर क्या प्रेजेंट होंगे बेटा? माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होंगे। तो एक्सोनीमा क्या हो गया? तो याद आ गया core of the cilia and flagella is called axonema. अगर आपको पूछ ले एक्सोनीमा क्या है तो हम बता देंगे core of cilia and flagella is called axonema. और इस एक्सोनीमा में क्या प्रेजेंट होंगे बेटा? माइक्रोट्यूब्यूल्स। क्या प्रेजेंट होंगे एक्सोनीमा में? क्या प्रेजेंट होंगे? माइक्रोट्यूब्यूल्स। तो यहाँ तक भी समझ में आ गया कि इसको, उसके कोर वाले पार्ट को एक्सोनीमा कहते हैं और उसके अंदर माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। अब देखो ये जो माइक्रोट्यूब्यूल्स है वो कैसे, किस तरीके से अरेंज्ड होते हैं वो देखते हैं। देखो इसकी जो माइक्रोट्यूब्यूल्स है हमें दिखाई दे रहे हैं नाइन पेयर। कितने पेयर? जैसे ये माइक्रो, ये इसका है नाइन पेयर, ऐसे कितने पेयर? नाइन पेयर हमने बनाए थे। ये नाइन पेयर तो होते हैं डबलेट, क्या कहलाते हैं बेटा? तो नाइन पेयर, तो इसमें जो माइक्रोट्यूब्यूल्स का है अरेंजमेंट वो कैसा है? Nine pair of doublet, double double ring है ना, इसलिए इसको क्या बोलते हैं बेटा? Doublet. Nine pair of doublet कैसे अरेंज होते हैं? रेडियली। कैसे अरेंज होते हैं बेटा? ये रेडियली चारों तरफ, देखो रेडियली चारों तरफ ये अरेंजमेंट होता है। ठीक, अब ये तो हो गया नाइन पेयर तो डबलेट हो गए रेडियली। उसकी जो पेरिफेरल है कहाँ है बेटा? साइड में है। कहाँ है? कहाँ है? साइड में है ना, चारों तरफ पेरिफेरल है। ये पेरिफेरल नाइन हो गए। जैसे अगर मैं इसको बनाऊं तो ये नाइन मैंने बना दिए ऐसे डबलेट, तो दो दो रिंग से, इसलिए इसको क्या बोलते हैं बेटा? डबलेट कहते हैं। पेरिफेरल प्रेजेंट है, चारों तरफ प्रेजेंट है, ठीक है, गोलाकार रेडियल साइड सेज में ये शेप में प्रेजेंट है। ये तो हो गए सर नाइन, ये हो गए नाइन डबलेट हो गए। हमें पता चल गया कि सर नाइन डबलेट है, ये one two three four five nine doublet है, ये भी पता चल गया हमें। और क्या होता है इसके अंदर? देखो सिंगल क्या होगा बेटा, ये डबलेट हो गया यहाँ तक। अब हम बात करें तो इसके अंदर सिंगल क्या है? ए पेयर, एक ही pair, a pair of single, उसको क्या बोलते हैं? सिंगलेट। क्या बोलते हैं बेटा? सेंट्रली प्रेजेंट होता है। कहाँ प्रेजेंट होता है? सेंट्रली लोकेटेड। दिखाई दे रहा है माइक्रोट्यूब्यूल, एक पेयर, देखो एक और दो ये हो गए, तो ये क्या हो गया बेटा, एक पेयर होगा। एक एक रिंग से बने हुए, दो दो रिंग नहीं है, सिंगल रिंग है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी सिंगल रिंग है, तो इसको क्या बोल देंगे बेटा, सिंगलेट। कहाँ पे प्रेजेंट है, सेंटर में प्रेजेंट है, तो इसको सेंट्रली लोकेटेड माइक्रोट्यूब्यूल्स कह देंगे। ये भी समझ में आ गया सर। तो इसका जो ये अरेंजमेंट है, माइक्रोट्यूब्यूल्स का जो अरेंजमेंट है वो क्या कहलाता है बेटा, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट। क्या कहलाता है, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट कहलाता है। सीलिया और फ्लैजेला में जो अरेंजमेंट होता है माइक्रोट्यूब्यूल्स का वो कैसा होता है, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। अब देखो central tubules are connected by bridge is called central sheet. अब देखो ये जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स है, यहाँ तक ये समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं, देखो अब ये जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स है आपस में ब्रिज के द्वारा कनेक्टेड है। क्या है देखो यहाँ पे, ये देखो ये और ये आपस में किसके द्वारा कनेक्टेड है, ब्रिज में। तो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स किससे कनेक्टेड है बेटा, central tubules are connected by bridge, are connected by bridge. किससे कनेक्टेड होते हैं ये, ब्रिज से कनेक्टेड होते हैं। और देखो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स के चारों तरफ कवरिंग है, ये, ये कवरिंग इधर है, ये कवरिंग इधर है, इसको क्या बोलते हैं, ये एनक्लोज्ड होते हैं। किससे एनक्लोज्ड होते हैं, बाय ए सेंट्रल सीट। किससे, ठीक है, तो सेंट्रल सीट से ये क्या होते हैं बेटा, एनक्लोज्ड होते हैं। अब देखो ये जो पेरिफेरल जो माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं ये सेंट्रल ट्यूब्यूल्स के साथ अटैच है, सेंट्रल सीट के साथ अटैच है। किसके थ्रू अटैच है, ये रेडियल स्पोक के द्वारा अटैच है। किसके द्वारा, देखो ये रेडियल स्पोक है ना, ये रेडियल स्पोक, ये रेडियल स्पोक, ये radial spoke, radial spoke, radial spoke, ये किससे अटैच है, सेंट्रल सीट के साथ। किसके साथ, ठीक है, तो हम कर देंगे। तो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स आर कनेक्ट हो गया, ये सेंट्रल सीट हो गया इसके। तो सेंट्रल सीट क्या होती है बेटा, कनेक्टेड ऑफ पेरिफेरल ट्यूब्यूल। तो सेंट्रल सीट किससे कनेक्टेड होती है, बाय पेरिफेरल डबलेट के साथ, ठीक है, पेरिफेरल डबलेट के साथ ये कनेक्ट होती है। किसके थ्रू होती है बेटा, रेडियल स्पोक के थ्रू। किसके होती है, रेडियल स्पॉक। तो रेडियल स्पॉक के थ्रू ये क्या होती है, इससे जो पेरिफेरल वाले जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं वो सेंट्रल सीट के साथ रेडियल स्पॉक के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। ये भी हमें डायग्राम में पता चल गया। देखो अब ये आपस में जो डबलेट है, ये डबलेट, ये डबलेट, ये डबलेट, ये आपस में भी इंटरकनेक्ट होते हैं। और किसके थ्रू इंटरकनेक्ट होते हैं? नेक्सिन के थ्रू। ये देखो ये इंटरकनेक्शन है, ये इंटरकनेक्शन है, तो इसको क्या बोलते हैं बेटा? नेक्सिन। और ये जो दोनों ट्यूब्यूल्स है, जैसे ये डबलेट की हम बात करें तो एक ट्यूब तो होती है पूरी कंप्लीट, एक होती है हाफ, ठीक है। तो इनका जो कनेक्शन होता है, ये जो दोनों ट्यूब्यूल्स आपस में कनेक्ट होती है वो उसको क्या बोलते हैं बेटा? टैक्टिन। क्या बोलते हैं? जिसके थ्रू कनेक्ट होती है उसको क्या बोल, बोलते हैं? तो यहाँ पर वाला ये पार्ट क्या कहलाएगा बेटा? टैक्टिन। और दोनों डबलेट आपस में जो कनेक्टेड है वो किसके द्वारा है? नेक्सिन के द्वारा, ठीक है। और इसका आपको पता ही है, हमने देख लिया था बेसल बॉडी होती है, फिर हुक होता है, फिर फिलामेंट होता है। तो ये किससे निकलता है? बेसल बॉडी से इमर्ज्ड होता है। तो इस पार्ट में आपको कोई समस्या? बिल्कुल सरल, हमने सीलिया और फ्लेजिला को समझ लिया, इसकी स्ट्रक्चर देख ली कि इसमें क्या होता है बेटा, इसका जो अरेंजमेंट होता है माइक्रोट्यूब्यूल्स का वो कैसा होता है? नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। इसका जो अरेंजमेंट होगा बेटा वो कैसा होगा? नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होगा। दो तो इसके जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होंगे वो सिंगलेंट सिंगलेंट होंगे और वो सेंटर में प्रेजेंट होंगे। इसके जो जो कवरिंग होगी उसको क्या बोलेंगे बेटा? सेंट्रल सीट बोलेंगे। जो माइ जो नाइन माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं वो डबलेट के फॉर्म में होते हैं और पेरीफेरली अरेंज्ड होते हैं। इनसे जो रेडियल स्पोक निकलते हैं वो सेंट्रल सीट के साथ अटैच होते हैं। ये दोनों जो माइक्रो डबलेट होते हैं आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं नेक्सिन के द्वारा, और ये दोनों जो ट्यूब्स होती है डबलेट की ये आपस में रिंग्स होती है वो टैक्टिन के द्वारा आपस में अटैच होते हैं। ये अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो हमें इस तरह का ये स्ट्रक्चर दिखाई देगा। बिल्कुल सरल था, ठीक है। आज आपको ये इतना याद करना है। Thank you very much.